दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को जिसका नाम है LEETCOACHING, और बेल आइकन वाला बटन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आने वाले समय में हम इसी
गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सबका स्वागत है। आज चलिए आज हम करते हैं अपनी क्लास थ्री स्टार्ट। तो क्लास नंबर थ्री है आज हमारी। तो पहली दो क्लासेस मुझे लगता है आप लोगों ने देख ली होगी, जिन्होंने नहीं देखी है उनके लिए जो <clears throat> link है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको क्लास नंबर वन और क्लास नंबर टू का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इनको देख सकते हैं, <clears throat> ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज की क्लास का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है, टॉपिक रहेगा addition and subtraction of irrational numbers, ठीक है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो addition and subtraction of irrational number, यानी अपरिमेय अपरिमेय संख्या का योग एवं अंतर, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये रहने वाला है addition and subtraction of irrational number, अपरिमेय संख्या का योग एवं अंतर। <clears throat> मैं जल्दी जल्दी से आपको एक बार बता देता हूं जिन्होंने कि इरेशनल नंबर क्या क्या थे, जिन्होंने एक बार वीडियोस नहीं देखी होगी, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा एक बताना चाह रहा हूं कि इरेशनल नंबर क्या होते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि इरेशनल नंबर वो होते हैं जिन्हें पी बाई क्यू फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता, ठीक है। उसके एग्जाम्पल दिए थे मैंने pi, root two, root three, root five, root seven, ठीक है। तो जनरली जितनी रूट वाली टर्म है वो सारी की सारी क्या होती है, इरेशनल नंबर होती है, ठीक है। लेकिन ध्यान दीजिएगा कुछ रूट वाली टर्म्स ऐसी होती हैं जो रैशनल भी होती हैं, कुछ रूट वाली टर्म्स ऐसी होती हैं जो रैशनल यानी परिमेय भी होती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे रूट चार, अंडर रूट फोर की अगर मैं बात करूं, चार का अगर हम वर्गमूल लेंगे तो कितना हो जाता है, दो, और दो एक क्या है, परिमेय संख्या। इसी तरह से रूट सोलह, रूट सोलह का भी वर्गमूल कितना आ जाएगा, चार, जो कि क्या हो जाएगी, एक परिमेय संख्या हो जाएगी, ठीक है। तो आप एक नोट बना के बात लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि all perfect squares are rational number, ठीक है। All perfect squares are rational number, ठीक है। यानी सभी के सभी पूर्ण वर्ग जो है, पूर्ण वर्ग संख्या जो होती है वो परिमेय संख्या होती है, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने बता दिया रूट फोर और रूट सिक्सटीन, ठीक है।
<clears throat> चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं हमारा मेन टॉपिक। मेन टॉपिक क्या है? Addition and subtraction of irrational number, यानी अपरिमेय संख्याओं का योग एवं अंतर। <clears throat> तो चलिए स्टार्ट करते हैं इनके योग और अंतर के। <clears throat> अब देखें क्या होता है बच्चे, कोई भी एक इरेशनल नंबर है, जैसे मान लो मैं लिखता हूं रूट टू, ठीक है, तो आपको यहाँ ध्यान देना होगा, अगर मैंने रूट टू लिखा तो यहाँ आपको क्या क्या बात सीखनी होगी। रूट टू का आगे कुछ नहीं लिखा, जब कुछ ना लिखा हो तो उसका क्या होता है, वन होता है। <clears throat> ठीक है, जब कुछ ना लिखा हो तो उसके आगे क्या लिखा होता है, वन लिखा होता है। अब ध्यान दो यहाँ टर्म्स क्या क्या बनती हैं। इस वन को हम बोलते हैं कोफिशिएंट, इस वन को हम क्या बोलते हैं, कोफिशिएंट, ठीक है, यानी आपका गुणांक, ठीक है, इस वन को हम गुणांक बोलते हैं, कोफिशिएंट बोलते हैं। और रूट टू को आप लोग अपने लिए समझने के लिए क्या बोल सकते हैं, मेन नंबर, ठीक है, रूट टू को हम क्या बोल सकते हैं, मेन नंबर। <clears throat> ठीक है भाई, इसको आप ऐसे समझें <clears throat> कि आपके दो दोस्त हैं, ठीक है, और रूट टू तो आप खुद हो, ठीक है, ये कोई दो दोस्त हैं जिसमें रूट टू आप खुद को मानो और जो एक है, ठीक है, वो अपने दोस्त को मान लो, ठीक है, कि जो एक है वो क्या है, आपका सहपाठी है, यानी आपका दोस्त है <clears throat> जो आपके साथ काम करता है या आपके साथ हमेशा रहता है, ठीक है भाई। अब देखिए यहाँ पर इसको हम कैसे खेल खेल में सीखेंगे, ठीक है। तो जैसे मैंने लिखा रूट टू, रूट टू के आगे अगर कुछ नहीं लिखा तो क्या लिखा होगा, एक, एक उसका क्या होगा, कोफिशिएंट, ठीक है। सिमिलरली अगर मैंने लिखा थ्री रूट टू, ठीक है बच्चे, थ्री रूट टू, तो ये भी एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। तो जहां पे थ्री क्या हो जाएगा, इसका कोफिशिएंट हो जाएगा, <clears throat> ठीक है, जहां पे थ्री क्या हो जाएगा, इसका कोफिशिएंट हो जाएगा, और रूट टू क्या होगा, मेन नंबर हो जाएगा, ठीक है, रूट टू क्या होगा, मेन नंबर हो जाएगा। ऐसे ही अगर मैं लिखूं सेवन रूट फाइव, ठीक है, सेवन अंडर रूट फाइव, तो सेवन कोफिशिएंट हो जाएगा और रूट फाइव क्या हो जाएगा, मेन नंबर हो जाएगा। यहाँ तक का कंसेप्ट उम्मीद है आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। आज थोड़ा सा गला खराब है मेरा भाई, <clears throat> हो सकता है आपको आवाज़ थोड़ी फटी फटी सी आ रही हो, ठीक है, तो आज के लिए एडजस्ट करें। <clears throat> पहले मैंने सोचा आज वीडियो नहीं बनाता, फिर मैंने कहा नहीं भाई बनानी तो पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए <clears throat> अब शुरू करते हैं। अब देखते हैं कि नंबर्स को जोड़ा कैसे जाता है। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन से मैं आपको कराने वाला हूं, देखिए ध्यान से। एक क्वेश्चन आपके पास root two plus three root two, ठीक है, root two plus three root two कहता है कि इनको जोड़ के क्या बनेगा सोल्यूशन, ठीक है।
अब ध्यान से समझिएगा, <clears throat> root two के आगे कुछ नहीं लिखा, इसका मतलब इसका कोफिशिएंट कितना हो गया, वन हो गया, ठीक है। अब दोनों में एक चीज कॉमन है, क्या, रूट टू और रूट टू, दोनों के पास क्या है, रूट टू है, ठीक है। इसको आप ऐसे समझिए कि एक बार आप हैं, रूट टू खुद को मान लीजिए, आप अपने एक दोस्त के साथ बैठे हैं, और एक बार आप ही हैं, आप <clears throat> अपने किसी और दोस्त के साथ बैठे हैं, ठीक है। तो दोनों में कॉमन क्या है, आप आप कॉमन हो ना। मान लो अगर आप वहां से निकल जाओ, ठीक है, ये मैं कहूं कि रूट टू है आप और आपका दोस्त है एक, रूट टू है आप और आपका दोस्त है तीन, ठीक है। अब इन एक और तीन का, एक और तीन का कॉमन दोस्त कौन हो गया, आप हुए ना। एक और तीन का कॉमन दोस्त कौन हो गया, आप हुए, यानी कि रूट टू, ठीक है ना। अगर आप एक के भी दोस्त हैं, आप तीन के भी दोस्त हैं, तो जनरली हम देसी भाषा में क्या कहेंगे, एक और तीन भी आपस में क्या हो गए, दोस्त हो गए, ठीक है ना। जैसे पिक्चर में भी बोलता है तू मेरा भाई मैं तेरा भाई, ठीक है भाई, मतलब दोस्त का दोस्त दोस्त और दोस्त का दुश्मन दुश्मन। पिक्चर में ये डायलॉग तो आपने सुना ही होगा, ठीक है। तो वही चीज पे अप्लाई करता है ये कि रूट टू है आप, आप एक के भी मित्र हैं, एक के भी दोस्त हैं और आप तीन के भी दोस्त हैं, तो दोनों में कॉमन दोस्त कौन हो गया, रूट टू। तो रूट टू को मैंने कॉमन ले लिया। जब मैं इस कॉमन नंबर को यहां से गायब कर देता हूं, ठीक है, मैं इस कॉमन नंबर को यहां से एक पल के लिए हटा देता हूं, तो अब क्या बचा, एक, तो मैंने एक लिख दिया। अब रूट टू मैं यहां से भी हटा चुका हूं, तो यहां क्या बचा, तीन बच गया, ठीक है। अब जब रूट टू एक का भी दोस्त है, रूट टू तीन का भी दोस्त है, तो एक और तीन भी क्या हो गए, दोस्त हो गए। एक और तीन भी क्या हो गए, दोस्त हो गए। जब एक और तीन दोस्त हो गए तो हम इन दोनों को जोड़ देते हैं। तो जैसे ही जोड़ा, तीन और एक क्या बन गया बच्चे, चार बन गया। तीन और एक क्या बन गया, चार। तो इसको मैं क्या लिख दूंगा, चार रूट दो, ठीक है। तो इसको मैं क्या लिख दूंगा, चार रूट दो, ठीक है। अब आपके दिमाग में आएगा सर कि रूट टू बाहर था, आपने चार को पहले ही क्यों लिखा, आपने इसको ऐसे क्यों नहीं लिखा रूट टू चार, ठीक है। तो देखिए बच्चे क्या होता है, जो कोफिशिएंट होता है ना वो हमेशा रूट से पहले लिखा जाता है, <clears throat> ठीक है। मैथ्स का कह लीजिए कि लिखने का एक तरीका है कि कोफिशिएंट हमेशा रूट से पहले लिखा जाता है। क्यों लिखा जाता है भाई, एक सीधा सा तरीका है, एक <clears throat> उन्होंने बना दिया ऐसा मेथड कि आपको कोफिशिएंट पहले लिखना होगा, ठीक है। बाकी आप बाद में भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होती, सिर्फ एक कंफ्यूजन होती है क्या, देखो अगर मैं चार पहले लिख के रूट टू बाद में लिखूंगा तो आपको क्लियर दिख रहा है जो फोर है वो रूट टू रूट से बाहर है। लेकिन कई बार अगर हम इसको ऐसा लिख दें ना रूट टू फोर, तो क्या होता है लिखने में कई बार कंफ्यूजन हो जाता है भाई कि चार रूट के अंदर है या रूट से बाहर है। तो वो कंफ्यूजन ना हो इसीलिए क्या डिसाइड किया गया कि हमेशा जो कोफिशिएंट है उसको क्या लिखें, पहले लिख दें, ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। बस ये सिंपल सी बात है, ठीक है। चलिए तो आपको मेन चीज समझ आई। <clears throat> Main चीज क्या है, मेन कंसेप्ट क्या है इरेशनल नंबर्स को ऐड करने का, कि अगर आपका कोई कॉमन दोस्त है, कि आप किसी एक के भी दोस्त हैं, आप तीन के भी दोस्त हैं, तो एक और तीन भी आपस में क्या हो जाएंगे, दोस्त हो जाएंगे, और दोस्त हमेशा एक साथ रहते हैं, इसीलिए हमने उन्हें जोड़ दिया। <clears throat> ठीक है, तो मुझे लगता है आपको कंसेप्ट समझ आएगा। एक एग्जांपल मैं और देता हूं, आप साथ साथ करके दिखाएंगे। जैसे मैंने बोला दो रूट तीन <clears throat> दो रूट तीन प्लस चार रूट तीन, तो मैं पूछूं इनको ऐड करके क्या आंसर आएगा, तो आपके दिमाग में आ गया होगा सिंपल क्या, कि यहाँ भी रूट तीन है, यहाँ भी रूट तीन, रूट तीन तो क्या आ जाएगा सर, कॉमन आ जाएगा, यहाँ से भी गया और यहाँ से भी गया, तो अंदर क्या क्या बचेगा, टू बचेगा, और यहाँ पे क्या बचेगा, फोर बचेगा, तो फोर और टू कितना हो गया, सिक्स, तो आंसर आएगा सिक्स रूट थ्री। <clears throat> तो आंसर क्या आएगा, सिक्स रूट थ्री। तो यहाँ से आपको एक चीज हमेशा ध्यान रखनी है कि जो कॉमन दोस्त होता है उसके दोस्त यानी उसके कोफिशिएंट वो भी आपस में दोस्त होते हैं और हमेशा मिल के रहेंगे, जुड़ के रहेंगे, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, कुछ भी रटने वाला नहीं है, देखो रियल लाइफ से आपको जोड़ के बता रहा हूं मैं, दोस्त का दोस्त दोस्त और दोस्त का दुश्मन दुश्मन। ठीक है ना। <clears throat> आगे चलते हैं। आगे क्या होता है, कई बार देखो ऐसा क्वेश्चन मिलेगा आपको, कहता है कि root two plus three root two plus two root three. ठीक है, आपको इनको जोड़ना पड़ गया सपोज, <clears throat> आपसे कहेगा कि इनको जोड़ के बताओ क्या आंसर आएगा। अब इस क्वेश्चन में आपको ये ध्यान देना है कि जो दोस्त हैं वो ढूंढने हैं। दोस्त कैसे ढूंढने, सबसे पहली बात तो भाई जिसके आगे कुछ ना लिखा उसके आगे क्या लिखेंगे, एक, उसका कोफिशिएंट एक बना देंगे। अब ध्यान से देखो, तीन नंबर आपके सामने, तीन नंबर में से रूट टू इसके पास भी है, रूट टू इसके पास भी है, यानी दोनों में कॉमन क्या है, रूट टू कॉमन है, और यहाँ पे क्या है, रूट तीन है। तो पहली बात यहीं से आपको देखते ही पता लग गया कि रूट टू एक का भी दोस्त है, रूट टू तीन का भी दोस्त है, इसका मतलब तीन और एक भी क्या होंगे आपस में, दोस्त होंगे। ठीक है, तीन और एक भी आपस में क्या होंगे, दोस्त होंगे। इसका मतलब क्या बनाओगे, रूट टू को बाहर रखोगे, अंदर क्या बचेगा, एक, और यहां से क्या मिलेगा, तीन। ठीक है, अब ये अकेला रह जाएगा, इसको ऐसे ही लिखना है two root three. Next step में क्या बनाओगे, तीन और एक चार, ठीक है, तो चार रूट दो प्लस दो रूट तीन, ये आपका आ जाएगा फाइनल आंसर। ठीक है, इससे आगे आप इसे सॉल्व नहीं करेंगे भाई। ठीक है, इससे आगे आगे सॉल्व क्यों नहीं करेंगे, ध्यान से सुने, क्योंकि यहाँ पे क्या है रूट टू और यहाँ क्या है रूट थ्री। ठीक है, मैंने आपको ऊपर के दोनों क्वेश्चन में समझाया ये दोनों ऐड कब हो रहे हैं, देखो फोर और टू, जब इनमें क्या कॉमन था, रूट थ्री। <clears throat> ठीक है, तो वही दो नंबर आपस में ऐड होंगे, वही दो इररेशनल नंबर आपस में ऐड होंगे जो सेम नेचर के होंगे। थ्योरी पे आते हैं अब, ठीक है, अभी मैंने आपको प्रैक्टिकली सारा समझा दिया। थ्योरी क्या कहती है कि सेम नेचर वाले, सेम नेचर का मतलब जिनमें रूट वाली वैल्यू कॉमन हो वही नंबर्स आपस में ऐड होते हैं, बाकी नंबर्स को सिर्फ हम साथ में ऐसे लिख देते हैं, उनको हम प्लस या माइनस नहीं कर सकते, उनको हम प्लस या माइनस नहीं कर सकते। ठीक है, एक एग्जाम्पल और लेता हूँ, क्वेश्चन यहाँ पर छोटा सा करते हैं। देखिए <clears throat> मैंने लिखा two root three plus five root two plus seven root three. <clears throat> ठीक है, two root three plus five root two plus seven root three, इनको ऐड करना है। तो ऐड करना बेहद आसान है, सेम नेचर वाले ढूंढो भाई, सेम नेचर वाले जिनके दोस्त कॉमन हो, तो आप कहोगे सर इसका भी रूट तीन दोस्त है, इसका भी रूट तीन दोस्त है। ठीक है, अब मैं थोड़ा सा शॉर्टकट लगा रहा हूँ। देखो मैं समझता हूँ यहाँ पे क्या होगा, रूट तीन और रूट तीन कॉमन आ जाएगा। रूट तीन तो कॉमन आ गया तो कौन कौन दोस्त हो जाएंगे, सात और दो भी आपस में क्या हो जाएंगे, दोस्त हो जाएंगे। सात और दो अगर दोस्त हो गए तो सात और दो कितने होते हैं भाई, नौ। सेवन और टू कितना होता है, नाइन। इसका मतलब इन दोनों को ऐड करते ही झट से कितना मिलेगा, नाइन, तो आएगा नाइन रूट थ्री। उसके बाद ये अकेला बच गया, ठीक है, तो इसको क्या लिखेंगे, प्लस में फाइव रूट टू, तो इसका फाइनल आंसर कितना आएगा भाई, nine root three plus five root two. ठीक है, मैंने बीच का ये वाला जो स्टेप बनना था ये नहीं लिखा। ठीक है, तो जब आपके पास ये क्वेश्चन एम सी क्यू फॉर्म में आएंगे, या मैं ये कहूँ कि जब आपके स्टेप्स ज़्यादा बन रहे हों, आपको स्टेप्स कम करने हो, तो आप ऐसा शॉर्टकट लगाएं। <clears throat> Shortcut क्या है कि इसी स्टेप को आपको माइंड में करना है, दोनों में जो कॉमन होगा उसको एक बार रख लें, बचे हुए नंबर्स को ऐड कर दें, तो आपकी फाइनल वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, चले आगे सवाल पर। <clears throat> अब एक सब्ट्रैक्शन वाला भी देख लेते हैं भाई। क्वेश्चन क्वेश्चन है five root seven plus two root three minus two root seven minus root three. ठीक है, एक ये क्वेश्चन है आपके सामने, आपको इसको सॉल्व करना है सिंपली। आप ध्यान देंगे, देखो <clears throat> same nature वाले दोस्त ढूंढने हैं भाई, यहाँ पे भी रूट सेवन है और यहाँ पे भी रूट सेवन है। ठीक है, एक बार ही मैं कर देता हूँ इसको। ठीक है, तो रूट सेवन और रूट सेवन को कॉमन ले लीजिए एक बार। जैसे ही आपने रूट सेवन को कॉमन लिया तो यहाँ क्या बचा, फाइव बचा। ठीक है, अब ध्यान देंगे ये टू कैसा है भाई, माइनस का। ठीक है, तो फाइव माइनस टू लिखूंगा। अभी तक हम जब ऐड कर रहे थे, मेरी बात ध्यान से सुनना, बीच में साइन किसका था, प्लस का था, इसलिए मैं प्लस का साइन लगा रहा था। ठीक है, यहाँ पे साइन किसका है भाई, माइनस का, तो मुझे माइनस का लगाना पड़ेगा। ठीक है, प्लस में <clears throat> ठीक है, इसमें रूट तीन कॉमन है और इसमें भी रूट तीन कॉमन है, ठीक है। तो रूट तीन को हम कॉमन ले लेते हैं। जैसे ही रूट तीन को कॉमन लिया, यहाँ क्या बना टू, और जिसका कोई नहीं उसका एक होता है, तो इसका कोफिशिएंट कितना हो गया एक। अब एक से पहले क्या है माइनस, तो यहाँ क्या लगाएंगे माइनस लगाएंगे, ठीक है। तो सिंपल है, इस क्वेश्चन में हमें माइनस करना था, तो फाइव में से टू गए तो कितना बचा, फाइव माइनस टू कितना बचा भाई थ्री, तो कितना आ गया थ्री रूट सेवन, प्लस का यहाँ पे साइन, टू में से वन गया कितना बचेगा वन, तो इसको हम क्या लिखेंगे रूट थ्री। <clears throat> तो फाइनल आंसर कितना आ जाएगा three root seven plus root three. Final answer कितना आ जाएगा three root seven plus root three, ठीक है। अब एक दो क्वेश्चन करते हैं थोड़े से अच्छे, मतलब ये अच्छे क्या आपकी बुक वगैरह बुक के क्वेश्चंस हैं, ठीक है, तो वो करते हैं। क्वेश्चन है देखो ऐसे आता है, add three under root two plus five under root three and under root two plus under root three, ठीक है। तो ये आपके सामने क्वेश्चन है जिसको हमें क्या करना है सॉल्व करना है। कहता है कि योग करें किनका, इसका तथा इसका। अब एंड का मतलब मुझे इसको और इसको ऐड करना है, ऐड करना है तो मैं बीच में प्लस का साइन लगा दूंगा। तो लिखते हैं भाई पहले तो देखो मैं स्टेप से करा रहा हूँ क्योंकि नाइन टेंथ वालों को स्टेप से ही करना है। जब आपको दूसरे किसी एग्जाम में करना हो चाहे एम सी क्यू हो वहां आप शॉर्टकट लगाएं, ठीक है। Three root two plus five root three, and की जगह क्या लिखेंगे plus root two plus root three, पहला स्टेप ये हो जाएगा, ठीक है। पहला स्टेप पूरा करने के बाद आपको क्या देखना है, दोनों में कॉमन कॉमन नंबर, तो रूट टू वाले आपको नंबर दिख गए, ठीक है। तो यहां से अगर मैं रूट टू को कॉमन लूं तो देखो रूट टू कॉमन जा चुका, ये खत्म हो गया तो कितना बचा तीन, ठीक है। अब रूट टू इसके आगे कुछ नहीं लिखा तो क्या है वन है, वन से पहले साइन किसका है प्लस का, तो क्या लिखूंगा प्लस का वन, वेरी गुड, ठीक है। उसके बाद <clears throat> plus, ठीक है भाई। उसके बाद ये रूट थ्री है, ये भी रूट थ्री है, दोनों में कॉमन क्या आ जाएगा रूट थ्री आ जाएगा। तो यहां से रूट थ्री गया तो कितना बचा फाइव, यहां से रूट थ्री गया तो कितना बचा वन, वन के आगे किसका साइन प्लस का, तो प्लस का लगा दूंगा। थ्री प्लस वन फोर, तो इसको लिखेंगे फोर रूट टू प्लस में फाइव प्लस वन सिक्स, तो क्या लिखेंगे सिक्स रूट थ्री। तो फाइनल आंसर कितना आएगा भाई four root two plus six root three, ठीक है। फाइनल आंसर कितना आया four root two plus six root three, बहुत अच्छे, <clears throat> ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, आपको ऐड करना है Add four root five plus three root seven plus root six, ठीक है, एंड दिया हुआ है आपको two root five plus four root six. तो इनको आपको ऐड करना है, साथ साथ करते चले भाई, जो समझ गए हैं वो साथ साथ करते चले। बेसिक तरीका क्या करना है आपको, पहला स्टेप क्या है, सभी नंबर्स को लिख लेना है। पहला स्टेप क्या है, सभी नंबर्स को लिख लेना है, और एंड की जगह किसका साइन आएगा, प्लस का। Two root five plus four root six, शाबाश, ठीक है। अब क्या करेंगे, कॉमन दोस्त ढूंढेंगे भाई, कॉमन दोस्त ढूंढने चलो, चलिए देखते हैं कौन कौन से कॉमन दोस्त हैं। अब अगर मैं इन नंबर्स को सबको ध्यान से देखूं तो मुझे कौन कौन से नंबर कॉमन दिख रहे हैं, एक तो रूट फाइव और रूट सिक्स, ठीक है। तो पहले मैं रूट फाइव वाले लेता हूं। देखो रूट फाइव इसके पास भी, इसके पास भी, यानी रूट पाँच चार का भी दोस्त है, रूट पाँच दो का भी दोस्त है, ठीक है भाई। तो रूट पाँच अगर चार का भी दोस्त है और दो का भी दोस्त है तो चार और दो भी आपस में क्या हो जाएंगे, दोस्त हो जाएंगे। दोस्त होने का मतलब जुड़ जाएंगे, क्योंकि दोनों के आगे प्लस का साइन है, ठीक है। तो अगर मैं शॉर्टकट लगाना चाहूँ तो डायरेक्ट लिख सकता हूँ फोर प्लस टू कितना हो गया, सिक्स। तो मैं डायरेक्ट अगले स्टेप में ही क्या लिख दूंगा, सिक्स रूट फाइव, ठीक है। ये तो सॉल्व हो गया। Then root six यहाँ भी है, रूट सिक्स यहाँ भी है। रूट सिक्स चार का भी दोस्त है, रूट सिक्स एक का भी दोस्त है, रूट सिक्स चार का भी दोस्त है और रूट सिक्स एक का भी दोस्त है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसका मतलब इसका मतलब ये होगा कि एक और चार भी क्या हो जाएंगे, दोस्त हो जाएंगे। दोस्त हो जाएंगे तो दोनों कैसे हैं, प्लस के हैं, प्लस के हैं तो चार और एक पाँच, तो प्लस पाँच रूट छः, ठीक है, प्लस पाँच रूट छः। अब देखो ये नंबर भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, सारे हो गए, सिर्फ अकेला क्या बचा, ये नंबर, ठीक है। अगर ये अकेला बचा तो इसे अकेला लिख दो, प्लस थ्री रूट सेवन। तो आपका फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, six root five plus five root six plus three root seven, ठीक है। तो ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है भाई। अगर आपको पूरे स्टेप्स से लिखना है तो आपको वही करना पड़ेगा, ठीक है। ये मैंने शॉर्टकट में बताया। स्टेप्स में आपको क्या करना है, रूट फाइव को आप कॉमन लिखते भाई, फिर लिखते फोर प्लस टू, फिर आता प्लस रूट सिक्स को कॉमन लिखते, <clears throat> ठीक है, three plus sorry root six का क्या क्या था भाई, फोर और वन था, ठीक है, सॉरी वन प्लस फोर, ठीक है, वन प्लस फोर, ठीक है, हाँ, और लास्ट में आ जाता थ्री रूट सेवन, तो ये बन जाता six root five plus five root six plus three root seven. तो ये कंप्लीट स्टेप में सॉल्व हो जाता है, ठीक है। दोनों तरीके से आपको आना चाहिए, शॉर्टकट भी और कंप्लीट स्टेप भी, ठीक है। तो उम्मीद है मुझे आपको ये समझ आ गया होगा, <clears throat> ठीक है भाई। ऐसे ही एक माइनस वाला और कर लेते हैं भाई, ताकि आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाए जब प्लस माइनस का क्वेश्चन <clears throat> आता है। देखिए क्वेश्चन ऐसे है, कहता है, अच्छा ध्यान से देखना, क्वेश्चन में अभी भी लिखता है क्या कि ऐड टू रूट थ्री, लेकिन बीच में निशान दे दिया, साइन दे दिया माइनस का, minus five root two and root three plus two root two, ठीक है। तो ये इसने क्वेश्चन आपको दे दिया, कहता है कि इसको ऐड करो। ऐड करने का मतलब पहला स्टेप क्या करेंगे, two root three minus five root two, and की जगह क्या लगाएंगे, plus root three plus two root two, ठीक है। बस आपको कुछ नहीं, जो सेम नेचर के है भाई, जो जिनके दोस्त कॉमन है वो ढूंढने हैं। तो रूट तीन वाला ये रहा, रूट तीन वाला ये रहा, ठीक है। तो इसमें से रूट तीन अगर मैं कॉमन ले लूं तो क्या लिखूंगा, देखो यहाँ पे आ जाएगा टू, रूट तीन गया, यहाँ से भी रूट तीन गया, बचा कितना, एक, तो टू प्लस वन, ठीक है। आ रही है बात समझ में। <clears throat> Next step क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप देखो <clears throat> यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, रूट टू और रूट टू कॉमन है, ठीक है, रूट टू और रूट टू कॉमन है, ठीक है। अब देखो दोनों में से ये है माइनस का फाइव और ये है प्लस का टू, ठीक है भाई, माइनस का फाइव और प्लस का टू, तो दोनों में से जो बड़ा होगा ना उसका निशान लेते हैं, ठीक है। प्लस माइनस का बेसिक है, आपने सीखा हुआ है छोटी क्लासेस में कि दोनों में से जो बड़ा होता है जब हम माइनस करने लगते हैं तो किसका निशान लेते हैं, बड़े वाले का, ठीक है। तो पांच बड़ा है भाई, तो यहाँ पे मैं निशान किसका लिखूंगा, पांच का लिखूंगा, ठीक है। तो माइनस लगा दिया, ये मैंने ले लिया रूट टू बाहर, ठीक है। तो यहाँ क्या बचा, सिर्फ पांच, और यहाँ क्या बचा, दो, ठीक है। यहाँ क्या बचा, देखो यहाँ थोड़ी सी कंफ्यूजन ये हो सकती है कि माइनस कॉमन लिया तो इसे हम नेगेटिव कैसे लें, ठीक है। तो उसके लिए मैं थोड़ा सा सिंपल तरीका बताता हूँ आपको, छोड़ो आप इस तरीके से मत करो। आप क्या करो, यहाँ पे प्लस का ही निशान लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पे क्या करो, प्लस का ही निशान लगा लो आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। प्लस का निशान लगा लिया हमने, <clears throat> रूट टू कॉमन ले लिया, यहाँ से रूट टू गया तो क्या बचा, माइनस फाइव, और यहाँ से क्या बचा, प्लस का टू, ठीक है। जिन बच्चों को भी माइनस कॉमन लेने में दिक्कत आती है उनके लिए तरीका बता रहा हूँ, बेहद सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना। रूट टू कॉमन लिया, यहाँ क्या बचा, माइनस फाइव, और यहाँ क्या बचा, प्लस का टू, मैंने लिख लिया, ठीक है। अब अगले स्टेप में टू और वन कितना हो गया, थ्री, तो यहाँ से आ गया थ्री अंडर रूट थ्री।
अब minus five plus two, minus five plus two का मतलब क्या होता है भाई, टू माइनस फाइव। एक्चुअल में इसका यही मतलब है, ठीक है, कि टू माइनस फाइव, दो में से पाँच गए, कहने का मतलब है। तो दो में से पाँच गए तो हम नहीं माइनस कर सकते। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं पाँच में से दो माइनस करूंगा तो कितना बचना चाहिए, तीन बचना चाहिए, मैं जानता हूं, ठीक है। पाँच में से अगर दो माइनस करूंगा कितना बचना चाहिए, तीन। अब वही बेसिक लगाओ कि ये तो प्लस का है और ये माइनस का, दोनों में से बड़ा नंबर क्या है, पाँच। पाँच बड़ा है तो निशान किसका आएगा, पांच वाले का। पांच वाले का मतलब माइनस का। तो इसको सॉल्व करने पे क्या मिलेगा, माइनस थ्री मिलेगा, ठीक है भाई। पांच और दो का हमें डिफरेंस लेना है यहाँ पे, और डिफरेंस कितना आया, तीन आया। अब पांच माइनस का है और दो किसका है, प्लस का, दोनों में से बड़ा कौन है, पांच बड़ा है, तो पांच का हम क्या लेंगे, साइन लेंगे, यानी माइनस थ्री लिखेंगे। जब माइनस थ्री लिखेंगे तो प्लस इंटू माइनस क्या बना देगा, माइनस, तो बनेगा minus three under root two. क्या बनेगा, minus three under root two. तो ये आपका क्या आ जाएगा, फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं मैं आपको प्लस इनका एडिशन सब्ट्रैक्शन समझ में आया होगा, ठीक है। बेसिक चीज क्या है कि सेम नेचर वाले नंबर ही आपको प्लस या माइनस करने होते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही भाई। अगली बारी हम इनका क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होने वाला होगा, जो कल वीडियो आएगी, उसमें मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन हम देखने वाले हैं, ठीक है। तब तक के लिए thank you. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें, और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है और नोटिफिकेशन, ठीक है, जो बेल का आइकन है अगर उसे नहीं अभी भी प्रेस किया है तो प्लीज़ प्रेस करें और उसमें ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लें ताकि आपको मेरी वीडियोस मिलती रहे। Thank you, good bye, bye bye.